पहले अपन मीन निकालने के लिए डायरेक्ट मैथड और आज अपने पढ़ लिया था आज अपन पढ़ेंगे मीन निकालने के लिए step deviation method यानि पग विचलन विदी से अपन माध्य कैसे निकाले यानि मीन कैसे अपन निकाल सकते हैं तो यहां पर अपने पास एक question है कि find the mean by step deviation method यानि पग विचलन विदी द्वारा इसका हमें क्या निकालना है मीन निकालना है यानि हमें माध्य भी निकालना तो अपन देखतें इसको कैसे करते हैं आभेट सबसे पहले से साणी बनानी आपको और यहां पर पहला जो कॉलम है वह सी आई दूसरा है जो कि हमें कोस्चन में दे रहा है स्यार्ड और यह का मतलब वर गंतरा और यह मतलब बारंबरता यानी फ्रिक्वेंसी तो सबसे पहले अपन इस तरह के कॉलम बनाते हैं अब यहां पर देखो एक तो सी आई और एफ यह दो चीजी हमें दे रही है इसमें कौन-कौन से कॉलम बनेंगे एक तो भी आपन यू निकालेंगे यू जो होता है वो दी अपन एच होता है उसकी वेल्यू ठीक है और नेक्स्ट इसमें कॉलम बनेंगा लास्ट कॉलम जो बनेगा एफ यू का थीक है जिसको अब यहां पर यू आई भी लिखते हैं यहां पर भी यू आई भी लिखते हैं ठीक है इस तरह से यह होता है अब यह दो चीजे दे रहे हैं इसमें 123 और 4 कॉलम आपको बनाना है तो पहले आपन कॉस्टन लिखते हैं देखो जीरो तू टैन टेन टिट्टी टू थर्टी 30 तू फोटी और फोटी टू फिप्ति अब एफ क्या दे रहे हैं सेवन टैन फिप्टीन एट और अब सब्से पहले हैं यहां पर एक्स ठीक है एक्स कैसे निकालेंगे एक्स जो होता है वह इसके बीच का नंबर ठीक है ना यानि इसका मद्यमान होता है अब एक्स केसे फाइंड करते हैं इसका एक तरीका है आप यह जो लॉर लिमिट और अपर लिमिट है उन दोनों को एड करके डिवाइड बाइड टू करना आपको तो यह एक्स की वेल्डियू आ जाएगी जैसे यहां पर देखो जीर method यह है कि आप पहले पहली बार में आप 0 10 को एड कर दो उसको आधा कर दो कितना ओं गया आप़ को क्या करना यह कितना जञादा अभ़ जादा है तो इन सब में 5 एड कर दो तो भी आपके यह आ जाएगा जैसे 10 में 55-25-35-35 और 40 अंभाइव-45 इस तरह से भी आ सकता है कि उसी तरह से 30 और 40 70 70 का आधा कितना होता है 35 तो यह मीट मिड वैल्यू है यानि इसके बीच की जो वैल्यू है वह एक्स आती है अब यह एक्स निकाल दिया अब यहां पर देखो हो next column है डी इक्स माइनस अब यह कहां से आगा एका मुणलब होता है अब यह जो एक्स वाले जो नंबर है उसमें से हमें पहले से इस 25 मेने अब यहां देखो पहले डिविएशन निकालेगे इस 25 का सबसे डिविएशन कितना है तो यहां पर अपना पास फॉर्मूला है डी इस से अपको 25 माइनस करना है तो फाइब माइनस 25 यहां पहले होगा 5-25 कितना हैगा माइनस 20 आ गया फिर 15 माइनस 25 15 में से भी 25 माइनस करो माइनस का 10 25 माइनस 25 0, 35 माइनस 25 10, 45 माइनस 25 20 यानि जहां आपने माना है जिसको भी A माना है उसके सामने 0 आएगा, उसके उपर negative आएंगे और नीचे जो number आएंगे वो positive आएंगे, इस तरह से यह deviation निकालते है D, तो A आपको मानना यहां बीच में से ही मान लेना, ठीक है उसके बार आता है U अब U का formula है D upon H यह जो D आया है, उसको H से divide करते हैं, अब H क्या है H का मतलब होता है, यहां पर जो gap है, ठीक है, class interval interval कितनी है, देखो, यहां 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30 यानि 10 का gap है तो यह H की value क्या होगी 10 होगी, अब यह जो D आया है, उसको 10 से divide करेंगे देखो, तो minus 20 divided by 10 कितना होगा, minus 2 minus 10 divided by 10 minus 1 यानि इन सब number को formula यह है कि U is equal to D upon H तो यहां पर इन सब को 10 से divide करना है, 0 divided 10, 0 10 divided 10, 1 20 divided 10 is equal to 2 हो गया उसके बाद क्या करेंगे, यहां पर next column में F U, यानि F into U F और U का multiple है तो यह F और यह U इन दोनों का आपको गुणा करना है तो देखो, corresponding number का गुणा करो, जैसे 7 का गुणा होगा minus 2 से तो minus 14 हो गया 10 का गुणा होगा, minus 1 से तो minus 10 आगया 15 का गुणा होगा, corresponding 0 से तो 0 आएगा, 8 into 1, 8 and 10 into 2 is equal to 20, अब आपको यहां पर sum किसका करना है एक तो sigma F जो F का sum है, वो sigma F कहलाता है, इनका sum करना है और एक यह करना है आपको sigma F U, इसका sum करना हमे ठीकर, अब इसका sum किसे करेंगे, देखो आपको क्या करना है, minus minus वाले यहां पर minus में भी और plus में भी है तो minus minus वाले पहले add कर दो, आगे minus लगा दो तो minus minus वाले यह दोनों इन दोनों को add करेंगे, तो minus 24 आगया, और plus plus वाले, अलग से add करके प्लस लगा दो, तो 20 और 8 28, अब आपको इन दोनों को solve करना है, तो minus 24 plus 28, is equal to कितना हैगा, plus का 4 यह आगया, इस तरह से इनका sum करना आपको, पहले negative को add करके minus लगा देना है, positive को add करके plus लगा देना है, फिर यह प्लस माइनस में हैं, तो क्या करते हैं, अपन subtract करते हैं, और जो बड़ा नंबर है, वो क्या है, positive, तो plus लगाएंगे अब यहाँ पर इनको add कर दो, अब इनका addition कितना होगा देखो, 7 और 10 कितना होगा, 17, 17 और 22, 22 और 10, 32, 32 और यह 40, 40 और 10, 50, तो यह कितना आगया आपके, 50 आगया, ठीक है, यह टेबल वर्क, जो है, वो complete हो गया, अब अपन इसका mean निकालते हैं, mean यानि माद्य, माद्य निकालने का इसमें formula होता है, mean यानि x-bar, a plus sigma fu upon sigma f multiply by h, यह formula है, ठीक है, अब इस formula में आपकी value, यह सारी जो value वो इसमें रख देनी है, तो आपके answer आजाएगा, देखो, ए, ए किसको माना था, अपनने, 25, तो यहाँ पर 25 plus fu, sigma fu कितना है, 4, तो 4 upon sigma f कितना है, 50, 50 into h, h की value देखो, कितनी है, 10, h का मतलब यहाँ पर class interval, तो यह 10 आ गई, अब देखो, यह दोनों multiply है, इसको पूरा solve करके, इसको 25 में add करना है, तो यहाँ 0 से 0 कड़िया, तो 25 plus 4 upon 5, तो 25, पहले ही आपको यह divide करना है, 4 में 5 का division करोगे, आप 0.8 आएगा, अब 25 और 0.8 को add करेंगे, तो 25.8 this is answer, यही आपके answer है, ठीक,